नमस्कार और आज हम खड़े हैं इंडियन फोर व्हीलर के सामने, जिसका नाम है Horse Carriage. 1500 बीसीई में लॉन्च हुआ था और ये फर्स्ट जनरेशन वेरिएंट आप देख रहे हैं। सिर्फ horse के साथ दो मॉडल्स आते हैं, सिंगल horse जिसकी कीमत है one lakh thirty five thousand rupees और डबल horse जिसकी कीमत है one lakh seventy thousand rupees. वैसे horse की कीमत शुरू होती है थर्टी थाउजेंड रुपीज़ से लेके फाइव सेवेंटी फाइव करोड़ तक। ये वन लाख रुपीज़ का desi ब्रीड horse आप देख रहे हैं। कैरेज या बग्गी की कीमत शुरू होती है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ से लेकर फोर्टी करोड़ रुपीज़ तक, क्योंकि सोने और चांदी से बनी कैरेज भी आती हैं महंगे आर्टवर्क के साथ। इस कैरेज की कीमत है फोर लाख रुपीज़। पुराने ज़माने में राजा महाराजाओं की बग्गी में सोना चांदी ही लगा होता था। इस बग्गी की रेंटिंग प्राइस शुरू होती है टेन थाउजेंड रुपीज़ से फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक। चार हज़ार सालों से ज़्यादा समय से Horse Carriage का यूज़ हो रहा है। Horse Carriage का सबसे पुराना यूज़ हिंदू स्क्रिप्चर ऋग्वेदा में दिखाया गया है, जिसमें ट्रांसपोर्टेशन और रेसिंग के लिए उन्हें यूज़ किया जाता था। 3300 बीसी की इंडस वैली सिविलाइजेशन में हड़प्पा, मोहनजोदारो और चानूदारो में Horse Carriage का सबसे पुराना एविडेंस मिलता है। उसके बाद इजिप्ट, फ्रांस, यूरोप, यूके और यूएसए। कई फेस कवर्स आते हैं घोड़े के लिए। यहाँ घोड़े के मुंह में डाली हुई है लगाम। यही ब्रेक और यही पूरा कंट्रोल है घोड़े का। इसी से पूरी रस्सी जुड़ी हुई है और इसी से घोड़ा कंट्रोल होता है। बीच में है लोहे की बूम या हैंडल। घोड़े के कवर्स। एक घोड़े की पीठ पे है चाल, इसमें से रस्सियां जाती हैं। और ये है असला। 5.6 मीटर लेंथ है, 2.7 मीटर हाइट है। Horse की 2 मीटर लेंथ है, 1.8 मीटर हाइट है। और एक horse का वेट है लगभग 700 केजी। बग्गी का वेट है 300 केजी। ये बग्गी आप देख रहे हैं, कैरेज पूरी बंद व्हीकल होती है। पीछे बूम कनेक्टेड है, लाइट दी गई है ऊपर। आगे 30 इंच के वुडन व्हील्स मिलेंगे। ये फुटस्टेप, पीछे 41 इंच के व्हील्स मिलेंगे। कैरेज को रोकने के लिए horse को ही रोकना पड़ेगा, वही इसके ब्रेक्स होते हैं। ऊपर भी लाइट दी गई है। ये वाइट कलर हॉर्सेज आप देख रहे हैं, ब्राउन, ब्लैक, बीज, ग्रे और क्रीम कलर का भी ऑप्शन आता है। डुअल टोन में ब्राउन वाइट, ब्राउन ब्लैक और वाइट ब्लैक के कलर्स आएँगे। बग्गी में आपको कई कलर्स मिलेंगे, ज़्यादातर वैसे red, gold, brown, black, pink और वाइट कलर्स ही यूज़ होते हैं। लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन है। अपनी पसंद के हिसाब से आप कैसे भी बग्गी को कस्टमाइज़ करा सकते हैं। लाइट्स हैं आप देख रहे हैं। आज Horse Carriage का यूज़ शादी, film shooting, agriculture, transportation, racing, formal ceremonies, tourism और रिलीजियस इवेंट्स में यूज़ होता है। यहाँ पर भी फुटस्टेप, सस्पेंशंस, पूरा metal से बनी है बग्गी। और ये है चक्का जिससे बग्गी घूमती है, इससे ही आगे का बूम कनेक्टेड है। संस्कृत में घोड़े को अश्व कहते हैं और घोड़े के सर वाले विष्णु भगवान के अवतार हयग्रीव की भी पूजा की जाती है। पुराने हिंदू स्क्रिप्चर्स में कई लड़ाइयों में भी horse चैरियट या रथ का यूज़ होता था, जिसका रामायण, महाभारत और शुल्बा सूत्र में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीके से लिखा गया है। रथ का इन्वेंशन भी India में ही किया गया था। कई पुराने मंदिरों में भी आप Horse Carriage का डिज़ाइन देख सकते हैं, जैसे ऐरावतेश्वर temple और कोणार्क सन temple. कई कैरेज बनाने वाली कंपनीज ही आगे चल के कार मैन्युफैक्चरर्स बने और कुछ बड़े कार डीलर्स भी बने, जैसे जनरल मोटर्स, स्टूडबेकर और कई सारी कंपनीज। घोड़े को हटा के कैरेज में मोटर लगा के ही automobiles का जन्म हुआ था। कैरेज से ही कार वर्ड निकाला गया है। नाइनटीन सेंचुरी में कैरेज डिज़ाइन करने के लिए कई कोच बिल्डर्स या बॉडी मेकर्स होते थे जो क्लाइंट के टेस्ट के हिसाब से कैरेज बनाते थे। आज के कई Automobile टर्म्स Horse Carriage से ही लिए गए हैं, जैसे कैब्रियोले, फोल्डिंग हुड वाली कैरेज टैक्सी के लिए, कोच, बड़ी closed carriage, coupe, sloping roof line वाली कैरेज, लिमोजीन, लंबी carriage, omni bus, double decker carriage, rally cart, रोज़ के कामों के लिए बनी लाइट कैरेज और वैगन, पीछे तक उठी हुई कैरेज, एंबुलेंस, बोटिंग और रेलवे में भी यूज़ की जाती थी Horse Carriage. कैरेज चलाने वाले को कोचमैन कहते हैं, सर्वेंट को फुटमैन और साथ में घोड़े पे चलने वाले को आउटराइडर। कैरेज डॉग भी यूज़ किए जाते थे जो कैरेज के आसपास चलते थे सेफ्टी के लिए।
आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं। लॉकेबल डोर है, metal फ्लोर है, लॉकेबल ग्लोब बॉक्स, कवर्ड करके एसी का भी ऑप्शन आता है बग्गी में। और ये विनाइल अपॉल्स्ट्री, लाइट दी गई है, ऊपर भी लाइट है, यहाँ पर भी सीटिंग है। आप अपनी पसंद के हिसाब से सीटिंग कॉन्फ़िगर कर सकते हैं बग्गी में। और ऐसा दिखता है डैशबोर्ड। और आगे कोचमैन या ड्राइवर की सीट। और ये है रास या चोटी जिसे घोड़ा कंट्रोल होता है। इसी से घोड़े को कंट्रोल किया जाता है, इसी से घोड़े की स्पीड बढ़ाई जाती है, रोका जाता है। India में जनरल यूज़ के लिए नुकरा horse ब्रीड सबसे बेस्ट रहती है। इस बग्गी की लगभग थर्टी horse पावर है। बग्गी में एक घोड़ा अपने वजन से टू टाइम्स ज़्यादा वजन खींच सकता है। फिफ्टी किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड है इस बग्गी की और एक बार में फिफ्टी किलोमीटर की रेंज आपको मिलेगी। एक घोड़ा दिन में दो बार खाता है और उसे पसंद होता है गुड़, चना, जौ, भूसा, घास और हरा चारा। एक घोड़े पर लगभग पर डे थ्री हंड्रेड रुपीज़ खर्च हो सकता है खाने में। अच्छी देखभाल करने पर एक घोड़ा लगभग 25 से 30 साल तक जी सकता है। Horse या घोड़े का ट्राइनोमल नाम है इक्वस फेरस कैबलस। बग्गी को बनाने में जनरली सात से आठ महीने लगते हैं। तीन साल का घोड़ा बग्गी चलाने के लिए बेस्ट रहता है और घोड़े की ट्रेनिंग में दस से पंद्रह दिन लग जाते हैं। फीमेल हॉर्सेस कैरेज में यूज़ नहीं होती हैं क्योंकि वो चिढ़ जाती हैं और उन्हें मैनेज करना मुश्किल होता है और कई बार वो आउट ऑफ कंट्रोल भी हो जाती हैं। Horse Carriage में यूजुअली एक या दो horse ही होते हैं। वैसे आप चार, छः, आठ, दस और ट्वेंटी horse से भी ज़्यादा लगा सकते हैं। एक घोड़ा चौबीस घंटे में लगभग तीन घंटे ही आराम करता है, बट एक दिन में घोड़ा पंद्रह पंद्रह मिनट गैप लेकर ही सोता है। इस टाइप से घोड़ा आराम करता है। अब घोड़ा फिर रिचार्ज हो गया है। और ये कई सारे कलर्स आप देख रहे हैं घोड़ों के। ये ब्राउन वाइट डुअल टोन।
ये क्रीम कलर में, वाइट कलर, ये ब्राउन वाइट, ये ब्लैक कलर में, वाइट ब्राउन डुअल टोन। तो कैसा लगा आपको Horse Carriage? हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.